हेले वरीवन कैसे आप सब उमीद करतों कि आप सब मज़े में होंगे मैं आपका होस्ट और दोस्ट अमिद घाइकवाड एरॉंस के यूटूब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ आज हम अपके लिए लाए है एरॉस की तरफ से 15 इंची स्पीकर जिसका मोडल नमबर रहेगा MB15N800 लेकिन इस स्पीकर के बारे में बताने से पहले बताना चाहूँगा कि इस वीडियो को शुरू से लेके आखरी तक जरूर देखिए कि इस वीडियो में हम इस प्रोड़क के बारे में टेखनीकल इंफोर्मेशन देने वाले है और लाइव डेमो भी देने वाले है तो हम नहीं चाहते है कि आप यह मिस करें और चैनल का अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए तो आईये हम 15N800 इस पिकर के बारे में जानते है यह 15-H Neoderm Magnet स्पिकर है यह स्पिकर आप डबल-15 क्याबिनेट में भी यूज कर सकते है सिंगल पन्दर चैर्ड इसकि monitor या टॉब मे और टेकनिकल इंफर्मेशन जानने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए तो आईए इस श्पीकर को हम अन्बॉक्सिंग करते हैं तो आईए हम 15N800 श्पीकर को अन्बॉक्सिंग करते हैं अब यह बॉक्स को मैं ओपन कर रहा हूं कि यह आप देख सकते हैं मैंने यह पर यह बॉक्स ओपन कर दिया है अब यह बॉक्स ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको एक करटन पैकिंग आ रही है जो पीस है प्रोड़क्स के लिए दिया गया है कि टांस्पोर्ट में आपका प्रोड़क्स जो यह डामेज ना हो इसकी लिए कुछ इस तरह से है पर उसके बाद एक साइड में भी कर्टन पैकिंग है जो पूरे बक्से के साथ जो है जो है जो है जो है और आपका स्पीकर अंदर प्रॉपरली फीड़ रहा है तो यह सेफ्टी की इसाब से दिया हुआ है और स्पीकर जो है यह प्लैस्टिक के तहली में पैक है मैं आपको स्पीकर जो है जो है यह पीछ आपका बारिष में गिला नो हो या किसी भी तरी का पानी लागये तो इसके लिए प्लैस्टिक के ठेली में फैक किया गिया है मैं पीछे की तरफ से भी तरफ से भी आ जो हुआ है अब हमने अंबधी पंदरान आच्छों स्पीकर का अन्बॉ जो इसके उपर जो दिये गिए यह एर पासिंग के लिए आपको यूज़ होगा मतलब यह स्पीकर का जो वोई स्पीकर के बारे में पूरी नॉलिज मिल जाएगी जैसे कि स्पीकर का मॉडल नंबर है उसके नीचे ही लिखा हुआ है पावर मतलब स्पीकर का पावर रेटिंग क्या है वह जो लिखा हुआ है 800 वाट उसके नीचे ही लिखा है वोई स्कोईल जो चार इंची है फ्रिक्वेंसी रिस्पॉंस 32 हर्स से लेके 2000 हर्स तक है इंपेड़न्स जो है आट हो में यह पूरी इंफोर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगी स्टीकर के उपर उसके नीचे तरफ आएंगे तो आप देख सकते हैं स्पीकर का बास्केट है बहुत ती अच्छी कॉलिटिक है और मजबूत भी है यह मैं आपको दिखा रहा हूं और बास्केट यह कि यह पुछ बटन के तरह वर्क होगे अगर एक बार आप इसे हलके से प्रेस करेंगे तो यह नीचे की तरफ चले जाते मतलब की डाउन चले जाते और आपको वायर कनेट करने में आसा नहीं हो जाएगी अधरस ब्रैंड की तरह आपको स्लोडरिंग करने की ज़रूरत नहीं रहें यह Mb15N 800E स्पीकर का फ्रंट साइड है यह आप देख सकते हैं यहां पर बहुत ही तरीके से और राउन शेप में प्रॉपर डीजन किया गया है यह स्पीकर की कोन पेपर है कोन पेपर की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है आप देख सकते और जो मुवमेंट म आपके बहुत ही तरीक शेटे और शेपी की तरीक से और स्मू practitioners हो रही है झाल आप हम लो में यहां यहके अपर उप mercury रख रहा हुं झाल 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 गदाहस्ते महालक्ष्मी नमोस्तुते नमस्ते गरुडारुणे कोला सुर्भयंकरी सर्वपाप हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते महालक्ष्मी नमोस्तुते महालक्ष्मी नमोस्तुते सर्वत के सर्ववर्दे सर्वदुष्ट भयंकरी ऐसे ही अच्छे अच्छे प्रोड़क के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रही है वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए थैंक्यू फॉर वाचिंग